मम्मी जी मुझे मत मारो और मत मारो मम्मी जी, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा, बचाओ मुझे, कोई बचाओ। मोदी जी आ गया, मोदी जी बचाइए मुझे, बचाइए मम्मी जी के हाथों से बचाइए मुझे। अरे रुक जाओ सोनिया बहन, रुक जाओ, क्या हो गया? राहुल को इस तरीके से क्यों पीट रहे हो आप रास्ते के बीच में? अरे क्या हो गया, कुछ तो बताओ।
मोदी जी आप देख नहीं रहे हो राहुल के हाथ में क्या है? राहुल के हाथ में दारू की बोतल है। राहुल आजकल घर में रोज दारू पीकर आता है। मैं इसको आज मारूंगी, मार मार के इसका हड्डी पसली एक कर दूंगी। आप हट जाइए मोदी जी, हट जाइए आप।
राहुल ये गलत बात है, ये गलत बात है राहुल, ये तुम्हारा मम्मी जी ने क्या कह रहा है कि तुम रोज घर में आजकल दारू पीकर आते हो, अभी भी तुम्हारा हाथ में दारू का बोतल है, फेंको राहुल, फेंक दो उसको। और वजह क्या है राहुल बताओ, क्यों दारू पीने लगे हो तुम आजकल, क्या वजह है बताओ? क्या बताऊं मैं मोदी जी आपको, मैं जब भी खेत से काम करके घर जाता हूँ, मम्मी जी को कहती हूँ मम्मी जी मेरा खाना लगा दीजिए। मम्मी जी कहती है अभी तक खाना नहीं पका। मैं कहता हूँ क्यों मम्मी जी अभी तक खाना क्यों नहीं पका? मम्मी जी कहती है मेरा उम्र हो गई बेटा, मैं अभी खाना नहीं पका सकता। मैं कहता हूँ ठीक है मम्मी जी, आपका उम्र हो गई, आपको काम करने में दिक्कत होती है, आप बहू लाइए घर पर, मेरा शादी दिला दीजिए। लेकिन मम्मी जी मेरा एक भी बात नहीं सुनती, इसीलिए मैं रोज़ दारू पीने का नाटक करता हूँ। ये जो मेरा हाथ में बोतल देख रहे हो आप मोदी जी, ये दारू का बोतल नहीं है, दरअसल ये जूस का बोतल है। मैं मम्मी जी को रोज़ इसी तरीके से परेशान करता हूँ। अच्छा तो ये बात है, ठीक है राहुल अब उठ जाओ, उठ जाओ राहुल, तुम्हारा शादी की जिम्मेदारी अब से मेरा है, उठ जाओ राहुल तुम।
मोदी जी आप कौन होते हो मेरे बेटे राहुल की शादी का जिम्मेदारी लेने वाला? आप कौन होते हो? आप जाओ यहाँ से, आप जाओ, मैं राहुल को नहीं छोड़ूंगी, नहीं छोड़ूंगी राहुल को। और भाई लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।